Hello friends, welcome to Success Dreamers The Avengers. आपके फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के SchoolofOpenlearning और नॉन कॉलेजिएट के असाइनमेंट आ चुके हैं। बहुत सारे बच्चों ने असाइनमेंट्स बनाने स्टार्ट भी कर दिए हैं, लेकिन अभी भी बहुत सारे बच्चों के दिमाग में कुछ कॉमन डाउट्स हैं, कुछ कॉमन क्वेरीज हैं, जिसकी वजह से उनको असाइनमेंट बनाने में प्रॉब्लम आ रही है। अभी भी वो हेजिटेशन में है कि हम असाइनमेंट किस तरह से बनाएं। तो मैंने जो पिछली वीडियो बनाई थी उसमें कमेंट में मेरे को बहुत सारे इस तरह के क्वेश्चन मिले थे, तो मैंने उन्हीं क्वेश्चंस का एक सेट बना के ये वीडियो जो है बनाने की जो है कोशिश करी, ताकि आपके जो भी डाउट्स आ रहे हैं उन सारे डाउट्स के सोल्यूशन आपको मिल जाएं और आप अपने असाइनमेंट्स को प्रॉपरली बना सकें। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन से बच्चों के दिमाग में डाउट आ रहे हैं, शायद आपके भी कुछ ऐसे ही डाउट हो जिससे आपको कुछ हेल्प मिल जाए। तो सबसे पहला जो बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन ये आ रहा है वो ये आ रहा है कि भाई हम शीट किस तरह की इस्तेमाल करें। तो भाई शीट आपको एक नॉर्मल ए फोर साइज़ की शीट इस्तेमाल करनी है, जिसके दोनों साइड लाइन हो या एक साइड लाइन हो, मगर लिखते समय याद रखिएगा कि आप बैक टू बैक मत लिखिए, आप एक ही साइड लिखिए, क्योंकि स्कैन करते समय आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। दूसरी चीज़, अगर आपके पास ए फोर साइज़ की शीट नहीं भी है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप ए फोर साइज़ का रजिस्टर लेके भी उस पर अपने असाइनमेंट नोट कर लीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली आपको अपने असाइनमेंट की हार्ड कॉपी सबमिट नहीं करानी है, आपको तो आपके असाइनमेंट का स्कैन कॉपी सबमिट कराना है। तो अगर आप अपने रजिस्टर में नोट करके, बट ए फोर साइज़, अगर आप अपने ए फोर साइज़ रजिस्टर में नोट करके भी उसकी स्कैनिंग कर लेते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बट अगर आप प्रैक्टिकल शीट यूज़ करेंगे, प्रोजेक्ट शीट, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब हम आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों के दिमाग में जो आ रहा है वो आ रहा है कि क्या हमको क्वेश्चन भी उतारना है असाइनमेंट करते समय। तो भाई क्वेश्चन उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर आपका सब्जेक्ट प्रैक्टिकल का है तो, ठीक है, क्योंकि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जैसे फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो गया, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग हो गया, कॉस्ट अकाउंटिंग हो गया, ऐसे सब्जेक्ट्स में आप देखते हैं क्वेश्चन का लेंथ कितना बड़ा होता है, तो ये आपके लिए प्रेफरेबल नहीं होगा कि आप क्वेश्चन उतारें। लेकिन अगर आपका कोई थ्योरी बेस्ड सब्जेक्ट है जैसे पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, हिंदी वगैरह वगैरह, तो आप क्वेश्चन भी उतार सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन का साइज छोटा है, उतार दीजिए। लेकिन अगर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो I would not suggest you to copy the question in your assignments, ठीक है। अब हम आते हैं तीसरे क्वेश्चन पे। तीसरा क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों ने कमेंट में पूछा है कि क्या हम अलग-अलग कलर के मार्कर, पेन्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो भाई बिल्कुल आप कर सकते हैं, आप red marker, red colour, black, blue, जो आपको ठीक लगे वो आप कर सकते हैं। लेकिन जब आप स्कैन करें तो ध्यान रखें कि स्कैनिंग भी आप कलर में ही करें, क्योंकि अगर आप कलर मार्कर, पेन्स यूज़ कर रहे हैं अपने असाइनमेंट बनाने के लिए और स्कैन आप कर दें उसको ब्लैक एंड वाइट में, तो कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। इसीलिए आप पीडीएफ बनाते समय जब उसको स्कैन करें तो आप स्कैन भी जो है उसको कलर में ही करें, ताकि आपने जो मेहनत करी वो दिख जाए, ठीक है। अब हम आते हैं चौथे क्वेश्चन पे जो कि स्कैनिंग से रिलेटेड है। बहुत सारे बच्चों ने कमेंट सेक्शन में लिखा कि भाई स्कैन किस तरह से करना है।
तो स्कैन करने के लिए आप आपकी जो एंड्रॉयड ऐप आती है स्कैम स्कैनर, उसको आप इंस्टॉल कर लीजिए और ग्रुप मोड में अपने डॉक्यूमेंट्स को स्कैन कीजिए। अभी मैं स्कैन से रिलेटेड एक और वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें आपको पूरा स्कैनिंग का प्रोसेस मैं बताऊंगा कि किस तरह से आपको स्कैन करना है और किस तरह से आप स्कैन करते समय अपने डॉक्यूमेंट्स के साइज़ को छोटा रख सकते हैं कि जो कि ज़रूरी है। बट स्कैन करने के लिए आप कैम स्कैनर बैच मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं पांचवें क्वेश्चन की तरफ। पांचवा क्वेश्चन जो बहुत सारे लोगों के दिमाग में आया, कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछा बहुत सारे लोगों ने, वो पूछा आंसर के लेंथ के बारे में कि भाई हमारे आंसर की लेंथ क्या होनी चाहिए, कितने साइज़ का हम आंसर लिखें। तो जैसा कि आपको पता है कि आपको दो ही क्वेश्चन करने हैं, हंड्रेड मार्क्स के दो क्वेश्चन हैं, तो भाई क्वेश्चन का साइज़ तो बड़ा आपको रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप दो पेज में एक आंसर कर देंगे तो कहाँ से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपके अच्छे नंबर आ जाएं या फिर आपको ज़्यादा नंबर मिल जाएं। तो बेसिकली भाई अगर आपका क्वेश्चन प्रैक्टिकल का है तब तो कोई इशू नहीं है कि भाई प्रैक्टिकल क्वेश्चन में तो जितना साइज़ का आंसर बनता है उतना ही आप बनाएंगे। लेकिन अगर आपके थ्योरी वाले क्वेश्चन हैं और वो पार्ट्स में हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को जो क्वेश्चन मिल रहे हैं वो पार्ट्स में मिल रहे हैं, मतलब ए बी सी करके, तो आप आसानी से एक क्वेश्चन को 10 से 12 पेज में कर सकते हैं। बट अगर आपका एक सिंगल क्वेश्चन भी है तभी भी ट्राई कीजिए कि भाई उसका जो क्वेश्चन का लेंथ हो जितना आप उसको एक्सपेंड कर सकते हैं उतना एक्सपेंड करें, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है। अब एक छोटा सा मैं आपको सजेशन और देना चाहता हूँ। बहुत सारे बच्चे जो हिंदी मीडियम में हैं, क्योंकि बैचलर ऑफ आर्ट्स जो कर रहे हैं, हिस्ट्री ऑनर्स, आपका पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स, हम देखते हैं कि बहुत सारे बच्चों का जो मीडियम होता है वो हिंदी होता है, तो उनको असाइनमेंट बनाने में खासी प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि उनको मैटर नहीं मिल रहा। अब आप इंटरनेट पर सर्च करते हैं तो आपको मैटर ज़्यादातर इंग्लिश में मिलता है, तो उनके लिए खास सजेशन ये है कि भाई हम जानते हैं आपका मीडियम हिंदी है, आपने हिंदी में पढ़ाई करी है, लेकिन अभी सिचुएशन को समझते हुए, वक्त की नज़ाकत को समझते हुए आप अपने असाइनमेंट जो बना रहे हैं उनको प्लीज़ इंग्लिश मीडियम में बनाइए। इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ क्या। अगर आप इंग्लिश मीडियम में असाइनमेंट बनाते हैं तो आपको मैटर बहुत सारा मिल जाएगा लिखने के लिए। आप वो इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, गूगल का इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको अपने क्वेश्चंस के proper answer, lengthy answer, matter बहुत सारा लिखने के लिए मिल जाएगा। तो आप इंग्लिश मीडियम में ही ट्राई कीजिए, ये आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाला है। अब एक इंपॉर्टेंट जो बच्चों के सामने प्रॉब्लम आ रही है, बहुत सारे बच्चे इसको फेस कर रहे हैं, वो ये है कि भाई उनका जो है क्वेश्चंस डाउनलोड नहीं हो रहे हैं क्योंकि साइट नहीं खुल रही है, एरर दिखा रहा है, कभी सर्वर क्रैश हो जा रहा है, कभी साइट नहीं खुल रही है। तो इसका रीज़न क्या है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे एक साथ जो है धावा बोल दिए हैं साइट पे, बहुत सारे लाखों लोग एक साथ अपना क्वेश्चन डाउनलोड कर रहे हैं। तो डीयू की जो वेबसाइट है उसने कभी इतना रश फेस नहीं करा है, कभी उन्होंने इतना रश फेस नहीं करा है, इतने सारे लोग एक साथ साइट पर आ जाएं। तो टेक्निकल प्रॉब्लम है, इसका कुछ नहीं किया, किया जा सकता। अगर आप बीए फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो भाई आप अपने दोस्त के असाइनमेंट देख लीजिए कौन-कौन से क्वेश्चन उसको मिले हैं फर्स्ट ईयर वाले को, और उसी को आप करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि उसके क्वेश्चन और आपके क्वेश्चन सेम हैं, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है।
और यही प्रॉब्लम अपलोडिंग के टाइम पर भी आपको आ सकती है, बट कोई बात नहीं, ये सब तो चलता रहेगा। मे बी आपको इसका सोल्यूशन नियर फ्यूचर में मिल जाएगा। आपके कोई और डाउट भी हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में जो है लिख दीजिए। वीडियो को अच्छे से देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं और भी फ्यूचर में इस तरह के वीडियोस बनाने वाला हूँ। आपको उससे बहुत हेल्प मिलने वाली है। अभी के लिए तो इतना ही। Thank you.